Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Motu Lala में आप लोगों का स्वागत है मित्रों। अब हम आखिरी राशि पे हैं, मीन राशि पे। तो चलिए मित्रों, मीन राशि वालों का मासिक भविष्यफल हम आपको बताते हैं। साथ ही मित्रों, हम आपको दो बोनस भी दे रहे हैं। पहला, हम आपको आपकी राशि अनुसार कुंडलिनी जागृत करने का उपाय बताएंगे। दूसरा, हम आपको अच्छे बुरे दिनों की विस्तृत जानकारी देंगे, जिससे आप अपना महीना आगे प्लान कर सकें। तो चलिए मित्रों, शुरू करते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले हम आपको आपकी ग्रह स्थिति बताते हैं। वर्षारंभ में चंद्रमा मिथुन राशि के चतुर्थ भाव में, राहु कर्क राशि के पंचम भाव में, बृहस्पति और मंगल तुला राशि के अष्टम भाव में, बुध वृश्चिक राशि के नवम भाव में, सूर्य शनि और शुक्र धनु राशि के दशम भाव में, केतु मकर राशि के 11वें भाव में चलायमान है। मित्रों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं 1 से 7 जनवरी तक के समय के बारे में। वर्ष 2018 का आरंभ कष्टप्रद है। 1 और 2 को चंद्रमा का चतुर्थ भाव में परिभ्रमण आपके जीवन में अशांति लाएगा। पेट संबंधी तकलीफें परेशान करेंगी। संतान को लेकर आप बहुत ज्यादा भावुक हो सकते हैं। कुछ समय के लिए अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखना होगा। मित्रों का साथ मिलने के बावजूद स्वयं को अकेला महसूस करेंगे। 3 और 4 को नकारात्मक परिस्थितियों में भी जीवन साथी से मदद मिलेगी। स्थानांतरण का योग बन रहा है जो लाभदायक होगा। किसी ऐसे व्यक्ति से भेंट हो सकती है जो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। आप अपने आधुनिक दृष्टिकोण के बल पर अपने व्यवसाय में आए व्यवधानों को पार कर पाएंगे। 5 और 6 को कार्य की गति आगे बढ़ेगी। आर्थिक क्षेत्र में किए गए सकारात्मक प्रयास आशातीत फल देंगे। 7 को शांतिदायक दिवस होगा। इस वर्ष कार्यों में अपेक्षानुरूप प्रगति होने से संतोष का आपको अनुभव होगा। नौकरी पेशा वर्ग के लिए कार्यालय में अनुकूल परिस्थितियां बनी हुई हैं। उच्चाधिकारियों एवं सहकर्मियों का अपेक्षित सहयोग प्राप्त होगा, जिससे कार्यों की संपन्नता एवं लक्ष्यों की प्राप्ति समय पर तथा सहजता से संभव हो पाएगी। मित्रों, अब बात करते हैं 8 से 15 जनवरी तक के समय की। 8 और 9 को बुद्धिमत्ता से अपनी कमियां पहचान कर उन पर काम कर पाएंगे। आप अपनी खुशियों के लिए काम करेंगे। प्रोफेशनल स्तर पर आपको इच्छित फल प्राप्त होगा। 10 और 11 को महत्वपूर्ण कार्यों को रोक कर रखें, उसके बाद स्वतः रुके कार्य बनना प्रारंभ हो जाएंगे। प्रेम संबंधों में अवरोध आएंगे। आपकी कोई कीमती वस्तु चोरी हो सकती है। दुविधा के कारण अनिर्णय की स्थिति बन सकती है। विवादों में समय न गंवाएं। 12, 13 और 14 को आप अनुशासन को अधिक महत्व देंगे। आप में उमंग और प्रसन्नता की लहर जागेगी। सभी क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए अपार सफलता का दौर रहेगा। करीबी मित्रों से सहयोग मिलेगा। विदेश जाने के इच्छुक जातकों को सफलता प्राप्त होगी। 15 को अपने कार्यालय में विशिष्ट पहचान बनाएंगे। आपका समय बहुत शुभ चल रहा है। यह सप्ताह आपके लिए शुभाशुभ फलप्रद है। सप्ताह के पूर्वार्ध में स्वास्थ्य कुछ नरम रह सकता है, परंतु उत्तरार्ध बेहतर फलप्रद है। जहां तक कारोबारी मामलों का प्रश्न है तो उनमें संतोषजनक प्रगति संभव होगी। यद्यपि यह सही है कि भाग्य का सहयोग नहीं मिल पाने के कारण परिश्रम एवं अपेक्षा के अनुरूप परिणाम नहीं मिल पा रहे हैं। इस संबंध में आपको धैर्य रखने की आवश्यकता है। तो मित्रों, अगर इसको ओवरऑल समझें तो यह महीना अत्यंत शुभ है, जब कुछ आर्थिक लाभ हो सकता है। आपके प्रभाव क्षेत्र में देखने में वृद्धि होगी, परंतु अंदर ही अंदर कोई काटने में लगा हुआ है। जहां आप हैं वहां शत्रु भी कम नहीं है। जीवन में थोड़ी बहुत निराशा विद्यमान रहेगी। निजी संबंधों को लेकर आप चिंतित रहेंगे। धनु राशि के शनि भौतिक उपलब्धियां कराएंगे, परंतु मन के जख्म भी गहरे होते चले जाएंगे। आने वाले महीनों में धोखे से बचें। महीने का उत्तरार्ध सुख साधनों की दृष्टि से अच्छा जा सकता है। भूमि भवन संबंधी कई कल्पनाएं मन में करेंगे और किसी योजना पर अमल करने की कोशिश भी करेंगे। जन्म स्थान की यात्राओं के योग हैं। इन दिनों कार्यक्षेत्र का विस्तार होगा। आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होगी। आपका जनसंपर्क भी बढ़ेगा, परंतु इन सब की कीमत व्यक्तिगत रिश्तों में कमी के रूप में चुकानी पड़ेगी। पाचन तंत्र के विकार थोड़ा सा परेशान करेंगे। किसी आंतरिक विकार का पता चल सकता है, समाधान भी हो जाएगा। धार्मिक कार्यों पर खर्चा बढ़ेगा। आप पहले से अधिक आस्तिक हो जाएंगे। तो मित्रों, अब 16 तारीख से 31 तारीख तक का भविष्यफल हम आपको पार्ट 2 में बताएंगे। हम आप लोगों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों का भी जवाब देंगे, तो देखते रहिए मोटू लाला। और अब हम आपको ये चार्ट दिखा रहे हैं। इस चार्ट में जो भी हिस्से हमने डार्क किए हैं उन हिस्सों पे अगर आप प्रेशर करेंगे, उसको मसाज करेंगे तो आपका आंतरिक कुंडलिनी जागृत कर्म हो जाएगा, जिससे आपको शारीरिक दुर्बलता से छुटकारा मिलेगा और आप अपनी समस्याएं खुद ही हल कर लेंगे। साथ ही मित्रों, ये तालिका हम आपको बता रहे हैं जिसमें पूरे महीने के अच्छे बुरे दिनों को हमने कैटेगराइज किया है, ताकि आप देख के इससे लाभान्वित हो सकें और अपना पूरा महीना अच्छे से प्लान कर सकें। तो देखते रहिए मोटू लाला। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अपने और अपने मित्रों का ज्ञान बढ़ाइए। अभी के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्ते।